हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर जामिया मिल्लिया इस्लामिया में BA Hons Urdu के लिए एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं इस बार, इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो question paper पूछा गया वो 2018 में, और हम इस क्वेश्चन को इसमें डिस्कस करेंगे। अ, उससे पहले मैं आपको रिमाइंड कर दूँ, हमारा थोड़ा उर्दू जो है वीक है, प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा सा गलती हो सकता है, आप उसको मिनिमाइज़ करिएगा, स्किप करिएगा, बट आपके लिए जो रिलेवेंट है यानी आपके लिए जो इन्फॉर्मेस इन्फॉर्मेटिव चीज़ें वो आपको यहाँ पे बताई जाएगी। उससे पहले मैं आपको रिमाइंड कर दूँ कि जो BA Hons Urdu है उसमें दो पार्ट में पेपर होता है, दो पार्ट में होता है। पहला आपका एमसीक्यू रहता है जो कि 40 रहता है, 40 मार्क्स का, और 60 मार्क्स का थ्योरी रहता है। तो आपको दोनों यहाँ पे दिखाया जाएगा। चलते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे। ये कुछ बेसिक गाइडलाइन है, इनमें निगेटिव मार्किंग भी होता है और OMR सीट के थ्रू आपको। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ये है कि मेरा थोड़ा सा मैंने पहले लिखा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा वीक है, तो आप थोड़ा मैनेज करिए। हम डायरेक्ट वो क्वेश्चन पढ़ के और आपको इसमें डायरेक्ट आंसर बताएंगे। फर्स्ट है आपका क्वेश्चन देख सकते हैं, गालिब जदीद शोरा के मजलिस में है शायद, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का वो that is सी होगा, इंशाअल्लाह। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे खूबी किस कहानी का किरदार है वो पूछा जा रहा है। सेकंड का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे that is a होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। थर्ड में आप स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं। इसका जो थर्ड का जो करेक्ट आंसर होगा, यानी किस कहानी से ताल्लुक़ रखते हैं ये पूछा जा रहा है। थर्ड का जो करेक्ट आंसर होगा that is D होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे मार्कुस किरदार का ताल्लुक किस कहानी से है, यह शायद I think question तो यही मेरे ख्याल से लग रहा है, लेकिन आप खुद प्रोनाउंस कर लीजिएगा। फोर्थ का जो करेक्ट आंसर होगा that is B होगा, यहूदी की लड़की। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव देख सकते हैं, मुंशी हरगोपाल से है और शायर कौन थे वो आपसे पूछा जा रहा है। सो फाइव का करेक्ट आंसर जो होगा that is सी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स में आपको किसे कहा जाता है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो सिक्स का जो करेक्ट आंसर होगा that is D होगा। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। सेवन में आपसे पूछा जाए, मानी पूछा जा रहा है। सो सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा that is a होगा, यानी कि धोखा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट आपसे किस किसे कहते हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। सो एट का जो करेक्ट आंसर होगा that is B होगा। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। नाइन नंबर देख लीजिए, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है और आपको इसका क्या मतलब वो आपसे पूछा जा रहा है। तो नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा that is सी होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। टेन नंबर भी आपसे किससे कहते हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। तो टेन का जो करेक्ट आंसर होगा that is D होगा, तजुर्बाकार। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एलेवन पे। एलेवन में उर्दू ज़ुबान में हुरूफ़ तहजी की ताद, तादाद कितनी है वो आपसे पूछा जा रहा है। सो एलेवन का करेक्ट आंसर होगा that is यहाँ पे सी होगा। इसके साथ ही ये रिमाइंड कर दे, Students Info के द्वारा online Coaching चलाया जा रहा है, खासकर BA Hons Urdu के लिए। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट डिटेल मेंशन है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब आते हैं आगे नेक्स्ट पे। इसमें आम किसे कहते हैं, सॉरी इस इसमें आम को क्या कहते हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। सो ट्वेल्व का जो करेक्ट आंसर होगा that is B होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। मैं और हम किसकी मिसाल हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। थर्टीन का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे that is a.
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। लफ्ज़ लाफानी में ला क्या है वो आपसे पूछा जा रहा है। फोर्टीन का करेक्ट आंसर यहाँ पे दैट इज़ ए होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, नाक का बाल होना, फिफ्टीन का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे बी होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। सिक्सटीन में क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, आपसे सनफ का हिस्सा पूछा जा रहा है। सो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ बी कशीदा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। गज़ल का सबसे अच्छा शोरक कहलाता है। सेवनटीन का करेक्ट आंसर यहाँ पे दैट इज़ बी होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। क्वेश्चन नंबर एटीन किसकी पहचान वो आपसे पूछा जा रहा है। सो एटीन का करेक्ट आंसर यहाँ पे दैट इज़ डी होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे। नाइनटीन में आपसे पूछा जा रहा है तसनीफ़ क्या है वो आपसे पूछा जा रहा है। सो नाइनटीन का करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ डी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में भी आप सनफ नहीं है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ट्वेंटी का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ ए होगा, नज़म। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। ट्वेंटी वन में इंद्र सभा क्या है वो आपसे आई थिंक पूछा जा रहा है। सो ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर यहाँ पे ए होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, नॉवेल किस ज़बान का लफ्ज़ है आपसे पूछा जा रहा है। तो ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे। ट्वेंटी थ्री प्लॉट किस सनफ का जज नहीं है, आ, या जुज हो सकता है मेरे ख्याल से, I am not very sure. So twenty three का करेक्ट आंसर होगा that is A, correct answer जो है इसका ए होगा। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, इसका जो करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी फोर का वो ऑप्शन सी होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पढ़िएगा पहले, मुसन्निफ़ हैं इनमें से कौन वो आपसे पूछा जा रहा है। सो ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, इसके भी तसन्निफ़ के बारे में पूछा जा रहा है, तसनीफ़ के बारे में पूछा जा रहा है। सो ट्वेंटी सिक्स का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ ए होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि इसके तसनीफ़ कौन है। सो ट्वेंटी सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा आपका दैट इज़ बी होगा। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे। इसके मुसन्निफ़ कौन है वो आपसे पूछा जा रहा है ट्वेंटी एट में। तो ट्वेंटी एट का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ डी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कलीमुद्दीन अहमद कौन हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। सो ट्वेंटी नाइन का correct answer that is B होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर आपके थर्टी पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी, अलीगढ़ तहरीक के बानी कौन थे वो आपसे पूछा जा रहा है, तो आप तो जानते ही होंगे। सो थर्टी का करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ सी सी यानी सर सैयद अहमद खान। थर्टी वन का आपसे पूछा जा रहा है, इसका आंसर कौन सा होगा, ताल्लुक किससे वो आपसे पूछा जा रहा है। सो थर्टी वन का करेक्ट आंसर होगा दैट इज़ सी.
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। थर्टी टू में मीर तकी मीर की विलादत कब हुई थी उससे बारे में पूछा जा रहा है। तो थर्टी टू का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज ए होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे। थर्टी थ्री सैयद इमाम से आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो थर्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर है दैट इज सी है। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। थर्टी फोर देखिएगा और इसका जो करेक्ट आंसर होगा थर्टी फोर का वो आपका बी होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे। थर्टी फाइव का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज सी होगा। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे। फोर्ट विलियम कॉलेज थर्टी सिक्स का जो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा दैट इज डी होगा। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे। थर्टी सेवन में किस सनफ ताल्लुक किस सनफ से है वो आपसे पूछा जा रहा है, सनफ से। सो थर्टी सेवन का correct answer that is A होगा। थर्टी एट वक्त का तराना क्या है वो आपसे पूछा जा रहा है। थर्टी एट का करेक्ट आंसर यहाँ पे दैट इज ए होगा। और क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का ताल्लुक किस सनफ से आपसे पूछा जा रहा है, मतलब ये, तो थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर होगा दैट इज बी सवाना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे। फोर्टी में पढ़िए किससे ताल्लुक से हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। तो फोर्टी का जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो दैट इज ए होगा, अफसाना से। तो ये रहा एमसीक्यू का पार्ट, यानी एमसीक्यू का पार्ट मैंने आपको दिखा दिया। अब इसके बाद जो है वो थ्योरी का पार्ट होगा। तो अब हम आपको थ्योरी का पार्ट दिखा देते हैं, मतलब जो सिक्सटी मार्क्स की थ्योरी, ये देख लीजिए थ्योरी है, सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव यहाँ पर आपको डिस्क्राइब करना होगा। ये रहा आपका क्वेश्चन रहा, टोटल आपके सारे क्वेश्चन यहाँ पे मेंशन है और सभी सवालों के आपको सही जवाब देना है। और ये दस ही क्वेश्चन है यहाँ पे बस। सो फाइनली एंड हुआ। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बात बता दें, आने वाले जो भी अपडेट आते हैं उसको लेकर अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर कर लीजिए। दूसरा ये कि अगर बी ऑनर्स उर्दू की तैयारी करना चाहते हैं, ऑनलाइन चलाया जा रहा है कोचिंग Students Info के द्वारा आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो फैकल्टी है वो सभी जामिया से हैं, आपको पूरी कोशिश करी जाएगी कि आपका सिलेक्शन मिले। और तीसरी चीज़ ये कि हमारी जो भी जैसे लास्ट फोर टू फाइव ईयर के पेपर पूरा अपलोड हो जाएगा, साथ ही थ्योरी के साथ, और कैसे तैयारी करना है उस पर भी एक वीडियो आ जाएगी, आप अपडेटेड रहिएगा। प्लेलिस्ट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। Thank you for watching this video.